आदरणीय किसान साथियों, नमस्कार। Farm and Farming 2020 के इस चैनल में मैं आपका साथी विष्णु आज ग्वार में होने वाले वायरस और बैक्टीरियल इन फ़ंक्शन से जो है नुकसान उसके बारे में एक वीडियो लेकर आया हूँ। किसान साथियों, इस बार ग्वार की फ़सल जो है वो लगभग लगभग काफ़ी लंबे चौड़े क्षेत्रों में उगाई गई है। हालाँकि राजस्थान के कुछ क्षेत्रों में ग्वार की बुआई प्रभावित होने के समाचार मिले हैं। तो किसान साथियों, अभी अगस्त का महीना लगभग जाने को है, सोलह सत्रह अगस्त आज हो चुकी है और अब जो है रात को ओस लगातार आगे बढ़ेगी। ज्यों ज्यों सितंबर आएगा ओस जो है वो लगातार बढ़ती जाएगी। और किसान साथियों, ग्वार के लिए ओस जो है वो एक प्रकार का घातक अटैक के समान होती है। तो हमें अब इसको बचाने के लिए क्या करना चाहिए? सामान्यतः अलग अलग खेतों में जाने से पता चला है कि ग्वार में अभी तक कोई बीमारी नहीं आई है, लेकिन इस प्रकार इस बार एक नया जो फंक्शन हमें देखने को मिला है, सामान्यतः इसका ऊपर से टॉप ब्लैक होता था, लेकिन इस वर्ष जो है वो उसके पत्ते हमें पीले दिखाई दिए हैं। तो इसके लिए हमने आज अपने खेत में आप देख रहे होंगे बराबर हमारे यहाँ सफरें चल रही है, हमने नेटिवो बायर का है वो किया है। इसमें नेटिवो करने के पीछे बहुत अहम कारण है। हालाँकि इसको किसी सिंपल सी फंगीसाइड से काबू किया जा सकता था, लेकिन जो एडवांस किस्म के टेबाकोनाजोल साल्ट के ग्रुप के जो भी फंगीसाइड हैं, चाहे अमिस्टा स्टार है चाहे नेटिवो है, ये इस ग्रुप के जो फंगीसाइड हैं वो इसको पंद्रह दिन के लिए प्रोटेक्शन देंगे। हालाँकि किसान साथियों थोड़ा सा एक्सपेंसिव यानी खर्चीला ज़रूर है, इसमें लगभग लगभग यदि मैं ये कहूँ कि छः सौ रुपये प्रति एकड़ का खर्चा है, लेकिन मेरा निजी अनुभव ये है कि टेबाकोनाजोल ग्रुप का कोई भी फंगीसाइड, थोड़ा सा यहाँ मेरा अनुरोध है किसान साथियों से, किसी भी फंगीसाइड को लेते समय वो एक अंतर्राष्ट्रीय कंपनी का होना बहुत ज़रूरी है। उस फंगीसाइड को जो है वो दो लीटर पानी में एक ग्राम यानी 500 लीटर का एक ड्रम कर रहे हैं हमें, तो उसमें 250 ग्राम और लगभग लगभग तीन एकड़ के अंदर हमें इस फंगीसाइड का प्रयोग हमें कर लेना चाहिए। इससे सबसे बड़ी पॉजिटिव जो बात होगी वो एक तो इसमें कहीं भी किसी प्रकार की भी फंगस होगी उसको ख़त्म कर देगा। साढ़े चार सौ प्रकार की फंगस को ख़त्म करने का टेबाकोनाजोल ग्रुप के अंदर है पावर है। साढ़े चार सौ प्रकार की फंगस में से कोई एक फंगस है उसको ख़त्म कर देगा। सेकेंडली इसका जो घोर लगा हुआ है उसमें फलियों की संख्या को ये बढ़ा देगा। थर्डली ओस से अगले पंद्रह दिनों तक ये प्रोटेक्टिव रहेगा। हालाँकि देखो प्रकृति के आगे किसी की नहीं चलती है, ना विज्ञान की चलती है, ना वैज्ञानिक की चलती है, ना किसान की चलती है, लेकिन फिर भी हमारे प्रयास होते हैं परमपिता परमात्मा को साक्षी मानकर हम अनुरोध करके इस ज़मीन पर अपना मनोरथ सिद्ध करने के लिए मेहनत करते हैं। तो किसान साथियों, अपने ग्वार की फसल को बढ़िया और स्वस्थ रखने के लिए किसी भी अच्छी किस्म के फंगीसाइड का प्रयोग हमें अवश्य कर लेना चाहिए। हालाँकि कई किसान जो ये देखते हैं कि अभी तक इसमें फंगस नहीं आई है, हम फंगस आने के बाद करेंगे। फंगस आने के बाद हम इसको काफ़ी हद तक काबू करने में बड़ा असक्षम सा महसूस करते हैं। इसलिए किसान साथियों, कल जो मैंने वीडियो डाला था उसमें कुछ किसान भाइयों ने पूछा कि पत्ते पीले पड़ रहे हैं तो हमें कौन सा फंगीसाइड करना चाहिए। किसान साथियों, यदि आप ऑफर्ड कर रहे हैं, मेरा किसी भी कंपनी से कोई भी वो नहीं है, टेबाकोनाजोल ग्रुप यदि आप उसको अफोर्ड कर पा रहे हैं, उसमें नेटिवो भी है और तुम्हारा ये एमिस्टा स्टार भी है, यदि इस प्रकार ग्रुप के जो आप फंगीसाइड प्रयोग करेंगे तो निश्चित रूप से अगले पंद्रह दिनों में आपकी फसल जो है वो बहुत ही हरी भरी रहेगी और उसमें फलियों की संख्या ज़्यादा होगी। हम फिर आपको दो या चार दिनों में इसके जो भी रिजल्ट आएंगे इस वीडियो के माध्यम से अवगत करा देंगे। किसान साथियों, मेरा एक अनुरोध है कि हमारा ये जो वीडियो जो भी बनाने का उद्देश्य है वो किसानों को अधिक से अधिक उनकी उपज को बढ़ाने के लिए अपने वैज्ञानिक अनुभव साझा करने के हित है। इसलिए किसान साथियों, ये मेरा जो वीडियो है इसको आप अपने कृषि समूह के जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें शेयर अवश्य करें। यदि किसी किसान साथी ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब के बटन पर जाकर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि कि आपको लगातार इस अगस्त महीने में प्रतिदिन नरमा, ग्वार, मूंग, मोठ इस पे कोई न कोई आपको वीडियो प्रतिदिन मिलता रहेगा। इन्हीं शब्दों के साथ सभी किसान साथियों को नमस्ते, जय हिंद, जय भारत।